नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा जो ट्रंच का गन्ना है पूरे सबाब पर है। अब इसकी जुताई करेंगे, फिर इसके बाद में जो इसमें मिट्टी चढ़वा देंगे और एक आध हल्की सी घास की स्प्रे लगा देंगे। शुरू में डर लगता था ट्रेंच का कैसा करना होता है, लेकिन अब मज़ा आने लगा पूरा। अब मैं आपको दूसरा फील्ड दिखा रहा हूँ अपना। दोस्तों ये सद्दा है अट्ठाईस इंच वाला, तिबरसी पेडी है तीसरे की। और ये आपको देख देखा होगा आपने, गिरने लगी थी। कल हमारे यहाँ बहुत तगड़ा तूफान आया था तो ये गिरने लगा खेत। ये देखो छोटी ज्वार है दोस्तों ये ये भी ढहगी अभी देख लो, तीन में ना पाँच में बिल्कुल भी छोटे छोटे पेड़ भी ढह गए, इतना तगड़ा तूफान था यहाँ पे, आप देख सकते हैं। इसके बाद में जो हमारा ये दूसरा फील्ड है जिसमें हमने ट्रेंच का घास की स्प्रे करी थी, एक तो तमर थी, ये देखो आप बिल्कुल इसमें सुखा दिया और पौधे पे कोई किसी तरह का प्रकोप नहीं है बिल्कुल भी। ये देखो यहाँ से यहाँ तक, इधर से ये देखो दोस्तों इसमें बड़ी बड़ी घास थी, सारी बैठा दी इसने, बिल्कुल बढ़िया हो गया खेत। दोस्तों हमें भी कोई भी फसल हो हमारी, हमें उस पर एक्सपेरिमेंट करना चाहिए अलग अलग दवाइयों का और अलग खाद का। अब मान के चलो हमने इसमें कोई जुताई वगैरह नहीं की एक डेढ़ महीना, और एक हमने इसमें दवाई लगा दी, देखो सारी घास बैठ गई बिल्कुल, और ईख में जो है बिल्कुल ईख जो है एकदम काली होगी, तो इसका फ़र्क पड़ता है दोस्तों। और आप अपने नज़दीकी अगर घास ज़्यादा हो रही हो और जुताई का कोई साधन ना हो ट्रेंच के गन्ने में, तो आप नज़दीकी अपना दवाई केंद्र जो है जहाँ पे दवाई मिलती है वहाँ पे बात करें, अपने खेत की कंडीशन बता दें। ये ज़रूर बतावें कि गन्ने में करनी है। और एक स्प्रे में आता है कट नोज़ल, उस नोज़ल से स्प्रे करें तो आप देखेंगे कि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा। और दोस्तों हर टंकी में जितना बड़ा कप होता है या आधा गिलासी, उतना बारीक यूरिया ज़रूर डालें, तो उससे क्या होगा, स्टिकर मिलेगा, एक चिपक मिलेगी दवाई को, जैसे आजकल बरसात का मौसम चल रहा है। तो दोस्तों आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें। नमस्कार। और कोई और भी अच्छा, इससे भी अच्छा सुझाव हो तो ज़रूर दें कमेंट्स में, उस पर गौर करी जाएगी। नमस्कार।